सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो स्टूडेंट, आज मैं आपके साथ में NCERT की पुस्तक लोकतांत्रिक राजनीति भाग दो कक्षा दस का लेसन नंबर तीन लोकतंत्र और विविधता डिस्कस करने जा रहा हूँ। और मेरे इस पूरे वीडियो नोट्स को देखने के बाद आपके इस चैप्टर के सारे के सारे डाउट्स जो हैं वो जो है क्लियर हो जाएंगे। तो हमारे चैप्टर का नाम है लोकतंत्र और विविधता, यानी लोकतंत्र के अंदर विविधता। तो सबसे पहले तो हम जानेंगे कि भाई लोकतंत्र जो है होता क्या है। हमने पिछली भी क्लास में भी पढ़ा था और अब भी हम जान लेते हैं। एक सिंपल सी और आसान सी भाषा में लोकतंत्र का अर्थ होता है जनता का शासन, यानी जहाँ पर जनता सरकार को चुनती है, अपने प्रतिनिधि को चुनती है, उसको लोकतंत्र कहते हैं। अब बात करते हैं विविधता की कि भाई ये विविधता क्या है। तो देखो, हर कोई अपनी भाषा, धर्म, रहन सहन में एक दूसरे से भिन्न है। इसी भिन्नता को विविधता कहते हैं। यानी हर व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से भिन्न है, अपनी संस्कृति में, अपनी भाषा में, अपने रहन सहन में, और यही अलग होना उसका विविधता कहलाता है। तो हमने लोकतंत्र को पढ़ा यानी जनता का शासन, और विविधता क्या है, एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति से अलग होना विविधता कहलाता है। तो ये चीज़ हमने दोनों इसमें पढ़ी, लोकतंत्र का अर्थ और विविधता। चलिए अभी तो हमने इनका अर्थ जाना, अब हम इस चैप्टर के बारे में पढ़ते हैं कि विविधता लोकतंत्र का आधार है। यानी जो विविधता है, क्योंकि हर व्यक्ति जो है आपस में अलग है, उसकी भाषा अलग है, धर्म अलग है, रहन सहन अलग है, ये हमारे लिए एक तरह का हमारे लिए बेनिफिट है। ये कोई हमारे लिए नुकसान की बात नहीं है कि दूसरे की भाषा अलग है तो हमें दूसरे की अलग भाषा जानने को मिलती है, उसकी संस्कृति को जान पहचान जो है एक संस्कृति से दूसरी संस्कृति आपस में मिलती है, तो जो है दोनों संस्कृति के बारे में पता चलता है। तो विविधता जो है वो लोकतंत्र का आधार है। इस पाठ में ये देखेंगे कि लोकतंत्र इस विविधता को कैसे डील करती है, यानी लोकतंत्र जो है इस विविधता को कैसे डील करती है कि सभी की भाषा अलग-अलग है, सबका रहन सहन अलग-अलग है, सबके धर्म जाति ये अलग हैं। तो लोकतंत्र जो है ये जो विविधता है ये इसको लोकतंत्र जो है किस तरीके से डील करती है। इसमें हम सबसे पहले मैक्सिको की एक कहानी पढ़ते हैं। मैक्सिको की कहानी है इसके अंदर, वो हम सबसे पहले जानते हैं और इसमें पढ़ते हैं कि मैक्सिको ओलंपिक की कहानी क्या है। इस कहानी को थोड़ी सी एक छोटी सी कहानी है, पहले इस कहानी को पढ़ते हैं। 1968 में मैक्सिको में ओलंपिक हुए, यानी 1968 में मैक्सिको में मैक्सिको जो है उसमें ओलंपिक होते हैं और अमेरिकी धावक टॉमी स्मिथ और जॉन कार्लस ये एफ्रो अमेरिकी हैं। इन्होंने क्रमशः स्वर्ण और कांस्य पदक जीता था। यानी अमेरिका जो मैक्सिको के अंदर ओलंपिक हुए थे, उस जो दौड़ हुई थी, उस दौड़ में एक तो टॉमी स्मिथ और जॉन कार्लोस, इन्होंने एक तो प्रथम पोजीशन हासिल की थी और एक ने कांस्य पदक इन्होंने जीता था। और ये व्यक्ति कैसे थे? एफ्रो अमेरिकी व्यक्ति थे, एफ्रो अमेरिकी व्यक्ति थे जिन्होंने यहाँ पर पदक हासिल किए थे ओलंपिक ने, ओलंपिक में। और जब ये अपने पदक को लेने के लिए गए तो उन्होंने जूते नहीं पहने थे। ये दोनों यह जताने की कोशिश कर रहे थे कि अमेरिकी अश्वेत लोग गरीब हैं। यानी जब वे पदक लेने गए तो पैरों में उनके जूते नहीं थे और वो ये दर्शा रहे थे वो जूते कि उन्होंने जूते नहीं पहने थे, और वो इस चीज़ को दर्शा रहे थे कि ये जो इन्होंने जूते नहीं पहने हैं ये इनकी गरीबी का प्रतीक हैं कि जो अश्वेत लोग हैं वो गरीब हैं। काले दस्ताने और बंधी हुई मुट्ठियाँ अश्वेत शक्ति का प्रतीक थी और इन्होंने अपने हाथ ऊपर कर रखा था और मुट्ठी बंद कर रखी थी और काले दस्ताने पहन रखे थे। और ये जो काले दस्ताने हैं ये दर्शाते हैं कि ये इनकी एकता का प्रतीक हैं, इनकी शक्ति का प्रतीक हैं जो इन्होंने काले दस्ताने पहनकर हाथ ऊपर कर रखा था। रजत पदक जीतने वाले ऑस्ट्रेलियाई धावक नॉर्मन उन खिलाड़ियों के प्रति अपना समर्थन जताया। यानी उसमें जो नॉर्मन थे, जिन्होंने जो उन्हें रजत पदक मिला था, उन्होंने भी उन दोनों धावक के प्रति अपना समर्थन जताया और अपनी जर्सी पर मानवाधिकार का बिल्ला लगाकर, यानी उसने अपनी जर्सी पर मानवाधिकार का बिल्ला लगा रखा था और उनके प्रति अपना समर्थन जताया उन दोनों धावक के प्रति जिन्होंने मैक्सिको में कांस्य और गोल्ड स्वर्ण पदक जो था हासिल किया था। तो ये कहानी है उस मैक्सिको की ओलंपिक की। इस विरोध के कारण उन्हें अपने पदक वापस ले लिए गए। यानी इस ये जो उन्होंने विरोध जताया था कि नंगे पैर वहाँ पर गए थे और उन्होंने हाथ ऊपर करके जो था ये विरोध प्रदर्शन जताया था, इस विरोध के कारण उनके पदक जो थे उनसे वापस ले लिए गए और जो ऑस्ट्रेलिया खिलाड़ी नॉर्मन था, ऑस्ट्रेलिया का खिलाड़ी, उसको अगले ओलंपिक से बाहर कर दिया गया। तो ये थी मैक्सिको के ओलंपिक की कहानी कि किस तरीके से इन लोगों ने अपना विरोध जताया और बताया कि किस तरीके से वहाँ पर जो है, जो है अफ्रीका अमेरिका के अंदर जो है किस तरीके से उनके साथ भेदभाव का व्यवहार है और उनकी स्थिति क्या है। तो ये सारे की सारी चीज़ें उन्होंने बताई। अब बात करते हैं एफ्रो अमेरिकी, क्योंकि वो दोनों के दोनों जो धावक थे वो कैसे थे, एफ्रो अमेरिकी थे। आखिर ये एफ्रो अमेरिकी कौन है? ये उन अफ्रीकी लोगों के संतान हैं जिन्हें सत्रहवीं शताब्दी में अमेरिका में लाकर गुलाम बनाया गया था। यानी एफ्रो अमेरिकी जो लोग हैं, ये वो लोग हैं, उन लोगों की संतान हैं जिन्हों जिन्हें सत्रहवीं शताब्दी में अमेरिका में लाकर इनको गुलाम बनाया गया था। फिर ये उनकी संतान हैं, उन्हीं संतानों में से ये हैं। अब अश्वेत शक्ति आंदोलन, क्योंकि ये जो इन्होंने प्रदर्शन जताया ये यही नहीं थमा। अब बात करते हैं कि अश्वेत शक्ति आंदोलन यह 1966 में शुरू हुआ और 1975 तक चलता रहा। इसका मानना था कि अमेरिका से नस्लवाद मिटाने के लिए हिंसा का सहारा लेने में भी कोई हर्ज नहीं है। यानी अश्वेत शक्ति आंदोलन जो था, इनका मानना था कि जो था नस्लवाद को मिटाने के लिए ये जो श्वेत और अश्वेत के अंदर जो भेदभाव है अमेरिका के अंदर, इसको मिटाने के लिए, इस नस्लवाद को मिटाने के लिए अगर हमें हिंसा का सहारा लेना भी पड़े तो कोई हर्ज की बात नहीं थी। ये था अश्वेत शक्ति आंदोलन जो कि 1966 से 75 तक चला था। अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन, अमेरिका के अंदर एक और आंदोलन चला था जो था अमेरिकी, अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन उन्नीस सौ चौवन से 1968 के बीच में। इसके अंदर क्या था, घटनाओं और सुधार आंदोलनों का एक सिलसिला चला जिसका उद्देश्य एफ्रो अमेरिकी लोगों के विरुद्ध होने वाले नस्ल आधारित भेदभाव को मिटाना था। यानी इस आंदोलन का जो उद्देश्य था वो एफ्रो अमेरिकी लोगों के विरुद्ध जो भेदभाव है उसको मिटाना था। इस अमेरिकी नागरिक अधिकार आंदोलन का उद्देश्य कि जो श्वेत और अश्वेत के बीच जो नस्लवाद है उसको मिटाना इसका उद्देश्य था। और इस आंदोलन की जो अगुवाई थी या इस आंदोलन के जो लीडर थे वो थे Martin Luther junior. Martin Luther junior जो थे इस आंदोलन की अगुवाई कर रहे थे। अगुवाई पर आधारित इस आंदोलन का स्वरूप अहिंसक था। यानी इस आंदोलन की अगुवाई मार्टिन लूथर जूनियर कर रहे थे और ये जो था ये आंदोलन अहिंसक था, यानी इसमें हिंसा की बात नहीं कही गई थी। ऊपर जो एक हमने आंदोलन पढ़ा जो था शक्ति आंदोलन, मैं ऊपर दिखा देता हूँ आपको। ये जो आंदोलन था अश्वेत शक्ति आंदोलन, इसमें तो कहा गया था कि ये नस्लवाद को मिटाने के लिए अगर हिंसा का भी सहारा लेना पड़े तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये वाला जो आंदोलन था नागरिक अधिकार आंदोलन, इसमें अहिंसा की बात की गई थी। इसकी अगुवाई मार्टिन लूथर जूनियर ने की थी। इसने नस्ल आधारित भेदभाव को समाप्त करने की आवाज़ उठाई, यानी ये चाहते थे कि नस्ल आधारित जो भेदभाव है वो समाप्त हो जाए। 1960 के दशक में कानून बनाकर इस भेदभाव को ख़त्म किया गया और ये आंदोलन जो है कहीं ना कहीं सफल हुआ और 1960 में कानून बनाकर जो था इस भेदभाव को जो था समाप्त किया गया।
अब नेक्स्ट हेडिंग की बात करते हैं, समानताएं, असमानताएं और विभाजन, यानी समानताएं, असमानताएं और विभाजन। क्या भेदभाव नस्ल या रंग के आधार पर ही हो सकता है? यानी कि जो भेदभाव है सिर्फ नस्ल के आधार पर या रंग के आधार पर हो सकता है, क्या इन्हीं आधार पर भेदभाव हो सकता है? तो ऐसा नहीं है कि नस्ल और रंग के आधार पर ही भेदभाव है। तो यहाँ पर जो है भेदभाव के और भी रूप बताए गए हैं। तो हम पढ़ते हैं भेदभाव के अन्य रूप। अब भेदभाव के और कौन-कौन से रूप हो सकते हैं? नस्ल व रंग के आधार पर, ये तो हमने पढ़ ही रहे हैं कि नस्ल व रंग के आधार पर भेदभाव जो है अमेरिका के अंदर हो रहा है। और जो था दोनों धावकों के जो थे मेडल छीन लिए गए, क्यों? क्योंकि उन्होंने विरोध जताया था। दूसरा भेद, भेदभाव अन्य रूप में क्षेत्र के आधार पर भी हो सकता है। क्षेत्र के आधार पर भी भेदभाव हो सकता है, जिस प्रकार से श्रीलंका में भेदभाव था क्षेत्र के आधार पर, यानी तमिल और जो तमिल लोग थे और सिंहली लोग थे उनमें जो था क्षेत्र के आधार पर भेदभाव था। और भाषा के आधार पर भी भेदभाव हो सकता है, जैसे कि बेल्जियम में हमने पढ़ा था कि डच और फ्रेंच भाषा बोलने वाले थे, उनमें भाषा के आधार पर भेदभाव था। तो भेदभाव नस्ल के आधार पर भी हो सकता है, रंग के आधार पर भी हो सकता है, क्षेत्र के आधार पर भी हो सकता है, भाषा के आधार पर भी हो सकता है, है और और जो है धर्म के और जाति के आधार पर भी भेदभाव हो सकता है। भेदभाव के अन्य रूप है, केवल रंग के आधार पर भेदभाव नहीं है, भेदभाव अन्य तरीकों से भी हो सकता है। अब बात करते हैं कि सामाजिक भेदभाव की उत्पत्ति, कि ये जो समाज के अंदर भेदभाव होता है, ये जो सामाजिक भेदभाव के अंदर जो होता है, ये इसकी उत्पत्ति कैसे होती है। सामाजिक भेदभाव अधिकांश जन्म पर आधारित होता है, यानी ये जो सामाजिक भेदभाव जो है इसकी उत्पत्ति कहाँ से, जन्म से ही शुरू हो जाती है, जन्म पर आधारित होती है। पसंद या चुनाव के आधार पर, जैसे देखो सामाजिक भेदभाव की उत्पत्ति में सबसे पहला जो हमारा पॉइंट है ये वाला कि इसमें जो होता है वो होता है जन्म के आधार पर, यानी जन्म के आधार पर भेदभाव होता है, भाई इसका जन्म जो है यहाँ पर हुआ है, हिंदू धर्म में हुआ है, इसका जन्म मुस्लिम धर्म पर हुआ, तो जन्म के आधार पर भी भेदभाव होता है। पसंद या चुनाव के आधार पर, जैसे कि अपनी पसंद का धर्म चुनना, खेल चुनना, कोई भी अपने धर्म का पसंद चुन ले, अपने धर्म अपनी पसंद का जो है धर्म चुन लेता है, समुदाय चुन लेता है, तो फिर उन दोनों में आपस में भेदभाव होने लगता है, भाई ये तो इस समुदाय का है या तो ये, ये इस समुदाय का है, तो वहाँ पर भी भेदभाव होने लगता है। धर्म, जाति और राष्ट्रीयता के आधार पर, तो धर्म, जाति और राष्ट्रीयता के आधार पर भी भेदभाव होता है। आपने देखा होगा कि किस तरीके से इंडिया वालों के साथ अमीर ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो स्टूडेंट पढ़ने गए हुए थे उनको जो है किस तरीके से उनके साथ जो है मार पिटाई हुई थी, तो किस तरीके से जो है उनको कहा जाता है, ट्रीट किया जाता है। तो आ, मतलब राष्ट्रीयता के आधार पर भी भेदभाव देखने को मिलता है। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल हमें देखने को मिलते हैं और उनके साथ अलग ट्रीट किया जाता है। और ये वहाँ नहीं, हमारे देश में भी कई घटनाएँ ऐसी मिली है जब कोई विदेशी आता है तो उसको जो है, जो है इसके साथ जो है किस तरीके से बर्ताव जो है किया जाता है, और ये जो है सही बात नहीं है।
सोच के आधार पर भी भेदभाव किया जाता है। सोच के लेकर भाई किसी की सोच जो है किस प्रकार की है उसके आधार पर भी जो है भेदभाव आपस में पनप पनप जाता है कि उसकी सोच अलग है, उसकी सोच अलग है। जब दोनों की सोच आपस में टकराती है तो आपस में भेदभाव हो जाता है। आर्थिक स्थिति के आधार पर भी भेदभाव होता है। भाई ये अमीर है, गरीब है, अमीर लोग गरीबों से नहीं मिलते, गरीब लोगों को नीचा समझते हैं और जो है उन्हें सोचते हैं तो बड़े मतलब नीचे हैं। तो आर्थिक स्थिति के आधार पर भी भेदभाव होता है। तो मैंने सामाजिक भेदभाव की उत्पत्ति के कुछ कारण मैंने यहाँ पर बताए हैं। सबसे पहला जन्म के आधार पर भेदभाव, दूसरा पसंद या चुनाव के आधार पर भेदभाव, धर्म, जाति और राष्ट्रीयता के आधार पर भेदभाव, सोच के आधार पर भेदभाव और आर्थिक स्थिति के आधार पर भेदभाव। अब हम बात करते हैं विभिन्नताओं में सामंजस्य और टकराव। जो हम बात करते हैं कि विभिन्नताओं में सामंजस्य और टकराव, इसकी बात हम यहाँ पर करते हैं। अब हम बात करेंगे सामाजिक विभाजन की। सामाजिक विभाजन, जब समाज में कुछ सामाजिक अंतर दूसरे से बड़े हो जाते हैं, यह उदाहरण अमेरिका में श्वेत लोग अश्वेत लोग से अपने आप को बड़ा मानते हैं। यानी कि जब समाज में कुछ सामाजिक अंतर दूसरों से बड़े हो जाता है, यानी जब समाज के अंदर जो है कुछ अंतर आ जाता है, कुछ तो बड़े हो जाते हैं, कुछ छोटे हो जाते हैं। जैसे कि जो श्वेत लोग हैं अपने आप को ऊंचा समझते हैं और इनको नीचा समझते हैं, तो समाज के अंदर विभाजन पैदा हो जाता है। और ये सिर्फ वहाँ पर ही नहीं है, विदेशों के अंदर, हमारे देश के अंदर भी एग्जाम्पल देखने को मिलता है। हमारे देश में दलित इसका एक शिकार है, दलित इसका एक शिकार है। वे भारत में निर्धन हैं, भूमिहीन हैं तथा आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं, पीछे हैं, इसलिए जो है उनके साथ जो है सामाजिक भेदभाव किया जाता है, उनके साथ भी, दलितों के साथ भी ऐसा किया जाता है। तो सामाजिक विभाजन जो है, जब एक समाज के अंदर अपने आप को ऊंचा समझता है समाज और दूसरे समाज को नीचा समझता है, तो इसके अंदर सामाजिक विभाजन की स्थिति पैदा हो जाती है। बात करते हैं रंग भेद की। तो रंग भेद के बारे में पता है कि रंग के आधार पर भेदभाव करना, यानी रंग के आधार पर भेदभाव करना, भाई वे श्वेत है अश्वेत है, इसके आधार पर जो है भेदभाव करना रंग भेद कहलाता है। विभिन्नताओं में सामंजस्य, विभिन्नताओं में सामंजस्य। अब हम पढ़ते हैं विभिन्नताओं में जो विभिन्नताएं हैं उनमें सामंजस्य, यानी उनमें सामंजस्य किस तरीके से बैठाया जाए, विभिन्नताओं में सामंजस्य कैसे बिठाया जाए, ये जो विभिन्नताएं हैं। जब सामाजिक विभिन्नता एक साथ कई समूह में विद्यमान होती है, यानी जब सामाजिक विभिन्नता एक साथ कई समूह में विद्यमान होती है, यानी कि जो विभिन्नताएं एक समूह में हैं वही विभिन्नताएं अलग-अलग समूह में भी पाई जाती हैं, तो जो है यानी जो टकराव है वो कम हो जाता है।
इससे गहरे विभाजन की संभावना घट जाती है, यानी जो गहरा विभाजन है उसकी संभावना घट जाती है। मान लीजिए एक समाज के अंदर जो है सभी लोग गरीब हैं तो आपस में इतना भेदभाव नहीं होगा, या अधिकतर लोग जो है अमीर हैं तो फिर उसमें जो है टकराव की जो स्थिति है वो कम हो जाती है, उसकी संभावना जो है वो कम हो जाती है। यहाँ पर मैं एग्जाम्पल से जैसे कुछ बता देता हूँ, इस चैप्टर में दिया हुआ है, जैसे नीदरलैंड में कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट में ईसाई धर्म बटा हुआ था, यानी नीदरलैंड के अंदर कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट में ईसाई धर्म जो था वो बटा हुआ था, परंतु ये दोनों ही अमीर व गरीब थे, यानी इनमें ज़्यादा विभिन्नताएँ नहीं थी, दोनों ही अमीर भी थे और गरीब भी थे, इसलिए वहाँ पर किसी प्रकार का विभाजन नहीं हुआ। जब कोई वर्ग भेदभाव का शिकार होता है तब विभाजन की स्थिति बनती है, परंतु नीदरलैंड में दोनों ही गरीब व अमीर थे। नीदरलैंड के अंदर ऐसी स्थिति नहीं बन पाई, क्योंकि अभी हमने पढ़ा कि जब सामाजिक विभिन्नताएँ एक साथ कई समूह में विद्यमान होती हैं, यानी सामाजिक विभिन्नताएँ, जैसे कि बात करें हम नीदरलैंड में, नीदरलैंड में ईसाई धर्म कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट में बटा हुआ था, दोनों ही अमीर थे, दोनों ही गरीब थे, तो वहाँ पर जो था टकराव की स्थिति पैदा नहीं हो पाई, वहाँ पर कोई भी भेदभाव का शिकार नहीं हो पाया। लेकिन विभिन्नताओं में टकराव कब होता है? ये तो था सामंजस्य तब होता है कि सामंजस्य कब होगा कि जब जो है दो समूह के अंदर दोनों चीज़ें विद्यमान होंगी, यानी कुछ लोग जो है अमीर भी होंगे गरीब भी होंगे, एक से होंगे, तो वहाँ पर सामंजस्य होगा। लेकिन विभिन्नताओं में टकराव कब आएगा? अब बात करते हैं कि वहाँ पर टकराव कब आएगा। देखो, टकराव की स्थिति तब पैदा होगी जब एक समूह में विद्वान सामाजिक विभिन्नता में बहुत अधिक अंतर होता है, यानी जब एक समूह में विद्यमान, ये विद्यमान है, जब एक समूह में विद्यमान सामाजिक विभिन्नता में बहुत अधिक अंतर होता है, यानी उनकी जो सामाजिक स्थिति है उसमें बहुत ज़्यादा अंतर होता है, तो फिर टकराव की स्थिति पैदा हो जाती है। यानी एक समुदाय तो बहुत अमीर है और दूसरा समुदाय बहुत गरीब है, उनमें ज़्यादा विभिन्नताएँ पाई जाती है, तो फिर टकराव की स्थिति हो जाती है। तो तो यह अंतर सामाजिक विभाजन का रूप ले लेता है। इससे सामाजिक विभाजन की संभावना बढ़ जाती है, इससे सामाजिक विभाजन की संभावना बढ़ जाती है। जैसे कि हम बात करें यहाँ पर आयरलैंड की, उत्तरी आयरलैंड, उत्तरी आयरलैंड में कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट में कैथोलिक बहुत गरीब अंतर था। देखो, कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट में उत्तरी आयरलैंड में अंतर था। कैथोलिक जो थे वो बहुत गरीब थे, जिसके कारण इनमें विरोध की भावना बढ़ी।
कैथोलिक गरीब थे और इसके कारण और प्रोटेस्टेंट अमीर थे, तो इनमें जो था विरोध की भावना वहाँ पर बढ़ी, जबकि नीदरलैंड में ऐसा नहीं हुआ क्योंकि वहाँ पर गरीब भी थे, वो अमीर भी थे। परंतु आज विश्व के अधिकतर देश बहुत बहुसांस्कृतिक, अधिकतर देशों में अलग धर्म व संस्कृति को मानने वाले लोग रहते हैं। लेकिन आज के दौर की बात करें तो आज के दौर में अधिकतर बहुसांस्कृतिक है, अलग अलग संस्कृति को मानने वाले, अलग अलग धर्म को मानने वाले लोग आज के दौर में जो है रहते हैं। समरूप समाज, कि समरूप समाज किसे कहते हैं? बात करते हैं समरूप समाज की। एक ऐसा समाज जिसमें जाति, समुदाय, संस्कृति, भाषा, धर्म आदि के आधार पर विभिन्नता में कम अंतर होता है, यानी वो समरूप होते हैं। एक ऐसा समाज जिसमें जाति, धर्म, भाषा आदि में कम अंतर होता है, वहाँ पर उनकी विभिन्नताओं में कम कम अंतर होता है, यानी वो एक समान होते हैं, तो उसको समरूप समाज कहते हैं। यानी समाज कहता है समरूप है, समान है, वहाँ पर जाति में अंतर देखने को नहीं मिलता, धर्म में अंतर देखने को नहीं मिलता, तो समाज कैसा एक समान नजर आता है, समरूप नजर आता है। विभाजित समाज, एक होता है समरूप समाज जहाँ पर एक समान नज़र आता है, जैसे कि जर्मनी के अंदर और स्वीडन के अंदर है, वहाँ पर संस्कृति, भाषा, धर्म आदि के आधार पर विभिन्नताएं बहुत कम हैं। अब बात करते हैं विभाजित समाज की। जो विभाजित समाज होता है, एक ऐसा समाज जिसमें जाति, धर्म आदि के आधार पर ज़्यादा अंतर होता है तो वो विभाजित समाज होता है, और जिसमें कम अंतर होता है वो समरूप समाज होता है। तो जिसमें जाति धर्म के आधार पर कम अंतर होगा वो समरूप समाज, और जिसमें ज़्यादा अंतर होगा वो विभाजित समाज होता है। चलिए अब हम बात करते हैं सामाजिक विभाजनों की राजनीति। सामाजिक विभाजनों की राजनीति की अब हम बात इसके अंदर करते हैं, सामाजिक विभाजन की राजनीति। लोकतांत्रिक विभाजन की राजनीति। लोकतांत्रिक देशों में विभिन्न पार्टियों द्वारा सामाजिक विभिन्नताओं के अनुकूल बर्ताव से सामाजिक विभाजन राजनीतिक विभाजन में बदल जाता है। यानी जो सामाजिक विभाजन था वो राजनीतिक विभाजन में बदल जाता है। वो कब बदलता है राजनीतिक विभाजन में, हम बात करते हैं। देखो, पार्टियों में प्रतिस्पर्धा होता है यदि वे दल अपने समुदाय के हित की बात करते हैं। देखो, पार्टियों के अंदर क्या होती है, प्रतिस्पर्धा होती है। वो अपने दल यानी जिस समुदाय की जो पार्टी है वो अपने दल को ही बढ़ावा देते हैं, अपने ही समुदाय को बढ़ावा देते हैं, तो ये जो सामाजिक विभाजन है वो राजनीतिक विभाजन में बदलने लगता है। यानी जैसे कोई भी राजनीतिक पार्टी अगर खड़ी हुई है किसी भी, अब वो किसी विशेष समुदाय से है और वो अपने समुदाय की ही बात उठाती है, अपने समुदाय के लिए ही बात करती है, अपने समुदाय के हक के लिए बात करती है, तो ये जो सामाजिक विभाजन था वो राजनीतिक विभाजन का रूप लेने लगता है।
बात करते हैं उत्तरी आयरलैंड में सामाजिक विभाजन के राजनीतिक विभाजन में बदलाव के परिणाम, कि उत्तरी आयरलैंड में किस प्रकार सामाजिक विभाजन राजनीतिक विभाजन में बदला और उसके क्या परिणाम हुए, उसकी बात हम करते हैं। देखो, उत्तरी आयरलैंड में 53% आबादी प्रोटेस्ट प्रोटेस्टेंट है, जबकि 44 रोमन कैथोलिक है। तिरपन परसेंट प्रोटेस्टेंट हैं और चवालीस परसेंट कैथोलिक हैं उत्तरी आयरलैंड में। कैथोलिक का प्रतिनिधि नेशनलिस्ट पार्टियाँ करती हैं। जो कैथोलिक हैं, जो कैथोलिक समाज है, उसका प्रतिनिधि जो है नेशनलिस्ट पार्टियाँ वहाँ पर करती हैं, और जबकि प्रोटेस्टेंट का प्रतिनिधि यूनियनिस्ट पार्टियाँ करती हैं। यानी दो समुदायों का प्रतिनिधि दो अलग-अलग पार्टियाँ कर रही हैं। अब देखो, जो नेशनलिस्ट पार्टी हैं वो पार्टी की मांग है कि उत्तरी आयरलैंड को आयरलैंड गणराज्य के साथ मिला दिया जाए, यानी जो उत्तरी आयरलैंड है वो आयरलैंड गणराज्य के साथ ही मिला रहे। ये बात कर रहे हैं नेशनलिस्ट, और जो नेशनलिस्ट हैं वो किसका प्रतिनिधि कर रहे हैं? कैथोलिक का। यानी कैथोलिक चाहते हैं कि जो आयरलैंड है वो आयरलैंड गणराज्य के साथ मिला रहे, क्योंकि आयरलैंड के अंदर जो है कैथोलिक की आबादी ज़्यादा है। जबकि यूनियनिस्ट पार्टी की मांग थी कि उन्हें ग्रेट ब्रिटेन में मिला दिया जाए। यूनियनिस्ट पार्टी की मांग थी कि उन्हें ग्रेट ब्रिटेन में मिला दिया जाए। वो ग्रेट ब्रिटेन में यूनियनिस्ट इसलिए मिलना चाहते थे क्योंकि ग्रेट ब्रिटेन में प्रोटेस्टेंट की आबादी ज़्यादा थी, इसलिए वो चाहते थे कि उनको ग्रेट ब्रिटेन में मिला दिया जाए। तो दोनों अपने समुदायों की मांग कर रहे थे और अपने समुदायों को लेकर जो थे, कोई चा, वो चाहते थे कि उनको आयरलैंड गणराज्य का हिस्सा बना दिया जाए, और एक समुदाय चाह रहा था कि उन्हें ग्रेट ब्रिटेन में मिला दिया जाए। अब ये ग्रेट ब्रिटेन क्या है? देखो, ग्रेट ब्रिटेन जो था स्कॉटलैंड, वेल्स, इंग्लैंड, इन तीनों देशों को मिलाकर जो था बनता है ग्रेट ब्रिटेन। तो चाहते थे कि वो ग्रेट ब्रिटेन में जो है मिल जाए। नेशनलिस्ट पार्टी की मांग थी कि उत्तरी आयरलैंड के, यानी नेशनलिस्ट जो पार्टी थी उसकी मांग थी कि उत्तरी आयरलैंड को उसके आयरलैंड गणराज्य के साथ मिलाया जाए, क्योंकि यहाँ कैथोलिक लोग ज़्यादा हैं। नेशनलिस्ट पार्टी चाहती थी कि उन्हें उत्तरी आयरलैंड को आयरलैंड गणराज्य के साथ ही मिला दिया जाए, क्योंकि वहाँ पर कैथोलिक लोगों की आबादी ज़्यादा है। जबकि यूनियनिस्ट चाहते थे कि वे ग्रेट ब्रिटेन के साथ रहें, क्योंकि क्योंकि वहाँ पर जो था किसकी आबादी ज़्यादा है? प्रोटेस्टेंट की आबादी ज़्यादा है, इसलिए वह ग्रेट ब्रिटेन में मिलना चाहते थे। इस बात को लेकर इनके बीच बहुत विवाद हुआ। इस बात को लेकर जो था इनके बीच में बहुत ज़्यादा विवाद हुआ और इन आंदोलन को रोकने के लिए उन्नीस सौ अट्ठानवे में नेशनलिस्ट और सरकार के बीच एक समझौता भी हुआ।
ऐसा ही युगलोस यु, युगोस्लोवा युगोस्लाविया में हुआ, लेकिन युगोस्लाविया में जातीय और धार्मिक विभाजन के कारण युगोस्लाविया का विभाजन हो गया। युगोस्लाविया का विभाजन हो गया किस लिए? जातीय और धार्मिक विभाजन के कारण उसका विभाजन हो गया। यही स्थिति युगोस्लाविया में भी बनी थी। बात करते हैं सामाजिक विभाजन की राजनीति की तीन आयाम, यानी सामाजिक विभाजन की जो राजनीति होती है उसके तीन आयाम की हम बात करते हैं। सबसे पहला जो आयाम है कि लोगों द्वारा स्वयं को दूसरे से अलग मानने की भावना, यानी सामाजिक विभाजन की जो राजनीति होती है, सामाजिक विभाजन की जो राजनीति होती है उसके तीन आयाम हैं। ये क्यों होता है सामाजिक विभाजन? तो सामाजिक विभाजन क्यों होता है? सबसे पहले लोगों द्वारा स्वयं को दूसरों से अलग मानना, वे दूसरों से अपने आप को अलग मानते हैं। जैसे उत्तरी आयरलैंड, यहाँ लोग खुद को कैथोलिक या प्रोटेस्टेंट मान, या तो उत्तरी आयरलैंड में जो लोग थे खुद तो खुद को या तो कैथोलिक मानते थे या प्रोटेस्टेंट मानते थे कि हम यहाँ पर जो है कैथोलिक रहेंगे या प्रोटेस्टेंट हैं, ये दोनों चीज़ में ये बटा हुआ था। तो लोग दूसरों, स्वयं को दूसरों से अलग मानने की भावना भी सामाजिक विभाजन की राजनीति में योगदान देती है। दूसरे पॉइंट की अगर हम बात करें तो किसी समुदाय द्वारा की गई मांगों को राजनीतिक दल किस प्रकार उठा रहे हैं, जो समुदायों की जो मांग है उन्हें राजनीतिक दल किस प्रकार उठा उठा रहे हैं। जैसे कि श्रीलंका में केवल सिंहली की बात करते थे, यानी राजनीतिक दल जो थे वो एक ही पार्टी की मांग को उठा रहे थे और एक ही पार्टी को बढ़ावा दे रहे थे, इससे भी राजनीतिक विभाजन पैदा होता है। राजनीतिक दलों द्वारा किसी समुदाय की मांगों के प्रति प्रतिक्रिया, यानी राजनीतिक दल द्वारा समुदाय की जो मांग है उसके प्रति उसकी क्या प्रतिक्रिया है। एग्जाम्पल बेल्जियम व श्रीलंका का यहाँ पर हमने एग्जाम्पल लिया है कि जैसे श्रीलंका में सिंहली की बात मानी गई, जबकि बेल्जियम में डच व फ्रेंच दोनों में बात मान ली गई। यानी राजनीतिक जो पार्टियाँ हैं वो जो समुदाय की जो मांग है उसके प्रति क्या प्रतिक्रिया देती हैं। श्रीलंका में क्या हुआ कि सिंहली की बात ही मानी गई, उन्होंने तो सिर्फ एक समुदाय की बात मानी। जबकि बेल्जियम के अंदर क्या हुआ, बेल्जियम के अंदर जो है दोनों समुदाय की बात मानी गई और उन्होंने इसका आसानी से सोल्यूशन कर लिया कर लिया। तो इस प्रकार हमने जो ये विभिन्नता है भाषा के आधार पे, धर्म के आधार पर, नस्ल के आधार पर, इस विभिन्नता को लोकतंत्र जो था किस प्रकार से डील करता है, इसको हमने इस चैप्टर के माध्यम से पढ़ा कि जो ये विभिन्नता है नस्ल के आधार पर हमने मैक्सिको की कहानी पढ़ी, किस तरीके से उन्होंने विरोध अपना दर्ज कराया और वो विरोध दर्ज कराया और जो है और भी हमने यहाँ पर आयरलैंड की कहानी पढ़ी, नीदरलैंड की कहानी पढ़ी। तो इन विविधताओं में लोकतंत्र जो था किस प्रकार से डील करता है, इस चैप्टर में हमें यही बात जो है जानने को मिलती है। मैं आशा करता हूँ कि ये पूरा चैप्टर आपको जो है आसानी से समझ में आया होगा और मेरे जो है अगर ये वीडियो आपको समझ में आया है और पसंद आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।